नमस्कार, पिछले 5 एपिसोड में हमने 5 तरह के प्लेटोनिक सॉलिड्स बनाए और सरप्राइजिंग बात यह भी है कि ऐसे सिर्फ 5 ही सॉलिड्स हैं जिनके फेसेस रेगुलर पॉलीगन से मिलके बने हुए हों और जिनके vertices भी सेम हो और वो एक ही तरह के शेप से मिलके बने हुए हैं। जैसे अगर tetrahedron है तो वो पूरा सॉलिड ट्राइंगल से मिलके बना हुआ है, अगर क्यूब है तो वो पूरा सॉलिड स्क्वायर से मिलके बना हुआ है। आज की शुरुआत हम Archimedean solid से करेंगे और उनके फेसेस भी रेगुलर पॉलीगन से मिलके बने हुए हैं और उनके vertices भी सेम है, लेकिन जो बात उनको प्लेटोनिक सॉलिड से अलग करती है वो ये है कि वो अलग अलग शेप से मिलके बने हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे ये फुटबॉल, तो इसमें आपको पेंटागन दिख रहे होंगे और हेक्सागन दिख रहे होंगे, जो कि एक Archimedean solid है। और आज हम जो पहला Archimedean solid बनाएंगे वो कुछ ऐसा दिखता है और इसका नाम है truncated tetrahedron. तो ये जो Archimedean solid बना है वो हमारे सबसे सिंपल प्लेटोनिक सॉलिड यानी टेट्रा की एक साइड को 1/3 कट करने पे बना है। और ये हम ऐसे भी देख सकते हैं, ये जो हमारा ऑन शेप का सॉफ्टवेयर है, यहाँ पे अगर हम ये देखिए, हम थोड़ा थोड़ा जैसे जैसे कट करते जा रहे हैं और ये शेप इसका चेंज होता जा रहा है। और ये देखिए, जैसे ही हम 1/3 कट किया और हमें क्या मिल गया, हेक्सागन, रेगुलर हेक्सागन मिल गया और हमें equilateral triangle मिल गए। और यही हमारा क्या है, truncated tetrahedron बन गया। इसकी हर साइड को अगर हम 1/3 काट देंगे तो हमें vertex पे तो मिलेगा ट्राइंगल और हमें ऐसे कितने ट्राइंगल मिलेंगे, 4, और फेसेस पे मिलेंगे हमें हेक्सागन और वो कितने मिलेंगे, वो भी 4, क्योंकि इसके फेसेस भी कितने हैं, 4। इसकी 18 साइड्स हैं और vertex जो कोने हैं वो हैं इसमें 12 और इसके फेसेस हैं वो हैं 8। उसमें से 4 क्या हैं, ट्राइंगल फेसेस और 4 हैं हेक्सागन फेसेस। और जो हम बात कर रहे थे कि हर vertex इसका सिमिलर है, यानी हर vertex पे क्या मिल रहा है, 2 हेक्सागन आके मिल रहे हैं और एक ट्राइंगल। हर vertex पे ऐसा ही है, 2 हेक्सागन और एक ट्राइंगल, 2 हेक्सागन और एक ट्राइंगल। तो ये है vertex की सिमेट्री। और जैसे हम प्लेटोनिक सॉलिड्स में भी देख रहे थे कि vertex सबके सेम है, कि vertex पे यहाँ पे ट्राइंगल ही आके मिल रहे हैं, लेकिन इन सबकी शेप भी सेम है। इसमें सारे ट्राइंगल्स ही थे, ये पूरा सॉलिड ट्राइंगल से ही मिलके बना हुआ था। और ये जो सॉलिड है इसमें 2 तरह की शेप्स आ गई अभी, इसमें हेक्सागन भी है और ट्राइंगल भी है। जो डिफरेंट बात जो है Archimedean सॉलिड्स की और प्लेटोनिक सॉलिड की, वो यही है कि ये डिफरेंट शेप्स भी इसमें इंक्लूडेड है और ये ओनली एक ही तरह की शेप से मिलके बने हुए हैं। तो हम आगे ऐसे ही 12 और Archimedean solid आपके साथ बनाएंगे जो इन प्लेटोनिक सॉलिड्स को अलग अलग तरीके से कट करने पे बनते हैं।